तो epfo की जब आप अपनी पासबुक को डाउनलोड करने की सोचते हो, pf का बैलेंस चेक करने की सोचते हो, तो आपको विभिन्न प्रकार के एरर आ रहे होंगे। तो वह कौन-कौन से एरर होते हैं पहले तो उनकी बात करेंगे, आपको दिखाएंगे, एकदम लाइव मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो मैं यहाँ से epfo टाइप कर दिया है। उनका जो एरर आपको आते हैं ना, उन एरो का एरर को मैं सॉल्यूशन आपको दूंगा, वो एरर आपके सही हो जाएंगे और आप अपना pf का बैलेंस चेक कर पाओगे। एक एक करके मैं सभी बात करूंगा एरर की। तो यहाँ से pf का बैलेंस अगर आपका नहीं चेक हो रहा है तो उनको कैसे चेक करोगे, आराम से आप भी चेक कर पाओगे अपने मोबाइल की सहायता से। epfo मैंने टाइप कर दिया है, epfo मेंबर पासबुक वाले ऑप्शन पर मैंने क्लिक कर दिया है। क्लिक करते के साथ ही यहाँ पर थोड़ा सा समय ले सकता है, नेट की स्पीड पर डिपेंड करता है। और यहाँ पर यह खुल चुका है pf पासबुक का पोर्टल। यहाँ पर जस्ट मैं इसको स्क्रॉल कर रहा हूँ, आपको दिख रहा होगा। आप अपने हिसाब से चला लेना मोबाइल को, क्योंकि यहाँ पर मैं डेस्कटॉप साइड मोड में चला रहा हूँ। ये जो फोल्डर आपको दिख रहा है इसके अंदर मैं जो डाटा मांग रहा है उसी को मैं यहाँ से डालूंगा। और आप ज़्यादातर जो भी आपको चलाना हो नाइन पॉइंट सोलह रेशो में अपना मोबाइल को चलाना, ठीक है ना। तो नाइन पॉइंट सोलह रेशो में क्या है, आपको खड़ा होकर फ़ोन को जो खड़ा स्क्रीन होता है उसमें चलाना होता है, जिसे हम सामान्य फ़ोन को पकड़ते हैं। तो यहाँ से मैं डेस्कटॉप साइड मोड में मैं आपको इसलिए दिखा रहा हूँ ताकि आप प्रॉपर तरीके से सभी चीज़ आपको देख सको। तो यहाँ से मैं अपना यूनिवर्सल अकाउंट नंबर डाल दूंगा, जो पासवर्ड होता है हमारा पासवर्ड को डाल दूंगा। और यहाँ से जो नया फीचर आया आपको पता ही है, इसके बारे में ऑलरेडी बात कर चुका हूँ। वीडियो आप मेरे चैनल पर जाकर देख लेना कि नया नया फीचर जो जो आपका बदला हुआ है अब pf पासबुक के अंदर, वह सब कुछ बताया है मैंने, है ना। तो ये कैप्चा मैं यहाँ डाल दूंगा, लॉग इन पर क्लिक कर दूंगा। तो चलिए मैं यहाँ से फटाफट लॉग इन हो जाता हूँ। यहाँ से मैं आपको थोड़ा सा दिखा रहा हूँ ताकि आप इसको सही तरीके से समझ पाओ। मैं पहले आपको दिखा देता हूँ, यहाँ मैं ऐसे डाल दिया हूँ यूनिवर्सल अकाउंट नंबर और यहाँ पर पासवर्ड डाल चुका हूँ। कैप्चा कुछ इस प्रकार से आपको डाल देना। अब मैं लॉगिन पर क्लिक करके दिखाऊंगा। मैं इसलिए आपको ये दिखाता हूँ ताकि आप इसको सही तरीके से समझ पाओ। तो चलिए मैं यहाँ से लॉगिन पर क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ से मैं आपको दिखा रहा हूँ, आपको ध्यान देना है, यहाँ पर एरर आ चुका है, जबकि हमने जो हमारा यूएनए है वह सही डाला है, पासवर्ड भी हमने सही डाला है। और यहाँ पर एक एरर आ गया है, इसकी मैं बात करूंगा आपको इसका बारे में। पहले फर्स्ट में ही इसको ही मैं आपको समझाऊंगा। पहले एरर को पढ़ लेते हैं, एरर क्या है, क्योंकि एरर को पढ़कर ही आप इसको कर पाओगे। क्योंकि एरर को अगर आपसे नहीं पढ़ा जाता है तो मैं इसके बारे में आपको पूरी जानकारी दे देता हूँ। यहाँ पर लिखा गया है कि your password is expired, to change your password please visit member portal. यहाँ पर ये बोल रहा है कि जो भी आपने यहाँ पर पासवर्ड का यूज किया है वैसे तो वह सही है, लेकिन यहाँ पर एक्सपायर कर गया है वह पासवर्ड epfo के रूल के अनुसार। और टू चेंज Your Password, ये बोल रहा है कि आप पासवर्ड को चेंज करिए, please visit member portal. Member portal पर जाकर आप पासवर्ड को चेंज कर लीजिए, वहाँ पर ऑप्शन ऑलरेडी दे रखा है नोटिफिकेशन के माध्यम से।
क्योंकि epfo ने ऑलरेडी नोटिफिकेशन के माध्यम से यहाँ पर दे रखा है कि आप अपना कंपलसरी पासवर्ड को चेंज करिए। यहाँ पर ये खुद बोल रहा है epfo, आपका सब कुछ डाटा सही है तभी जाके ये आपको आता है। तो पहले इसी एरर के बारे में बात करें। यहाँ पर मैं इसके बारे में आपको सॉल्यूशन दे रहा हूँ, तो आपको एकदम बैक आ जाना है। epfo दोबारा आपको गूगल पर या क्रोम का यूज करके epfo टाइप कर देना है। तो चलिए वहीं पर चलते हैं। एक्स ई ओ जो आपको ऑप्शन दिख रहा है इसको हटा देंगे बिल्कुल। आप यहाँ देख सकते हो मैं epfo टाइप करके आ गया हूँ। सेम उसी प्रोसेस को मैं दोहरा रहा हूँ। यहाँ से आपको करना क्या है, अब यहाँ पर क्लिक करने की बारी आती है। जो आपका पासवर्ड कुछ इस तरह से एक्सपायर्ड दिखाता है तो आपको यहाँ पर यूएएन ऑप्शन पर क्लिक करना है, यूएएन। तो चलिए मैंने यूएएन पर क्लिक कर दिया है। क्लिक करते के साथ यहाँ पर साइट आपकी कुछ इस प्रकार से खुल जाती है। यह आपका कुछ इस प्रकार से खुल रहा है, आप देख सकते हो यहाँ पर ये खुल चुका है। अब आपको यहाँ पर जो करना है वह मैं आपको बात बता रहा हूँ। यहाँ पर आपको अपना यूएएन एंटर और पासवर्ड को यहाँ पर डालना है। तो आपको मैं समझा रहा हूँ जिस हिसाब से आपको काम करना है। जो पासवर्ड आपने वहाँ पर यूज किया था सेम आपको यहाँ पर भी यूज करना है। तो चलिए पहले यू ए एन नंबर यहाँ डाल देता है, यहाँ पासवर्ड डाल देता है। कैप्चा जो यहाँ नज़र आ रहा है इस कैप्चा को हम इस ऑप्शन में डाल देंगे और साइन इन पर क्लिक कर देंगे। साइन इन पर जैसे ही आप क्लिक करते हो तो आपके सामने कुछ इस प्रकार से आ जाता है। यहाँ पर यह कुछ इस प्रकार से खुल जाता है। मैं आपको यहाँ से दिखा रहा हूँ। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पर सब कुछ डाटा सही डाला है आपने, पासवर्ड भी सही है आपका। अब ये बोल रहा है कि kindly update your password, change password. तो आपको समझ में आ रहा होगा यहाँ पर बोल रहा है कि आपने जो आपका पासवर्ड है उसको प्लीज़ आप नोटिफिकेशन के माध्यम से epfo के रूल के अनुसार आप चेंज कर लीजिए, क्योंकि वह बहुत पुराना हो गया है। और जब आप चेंज कर लोगे पासवर्ड को तभी जाके वह ओपन हो पाएगा। तो इसका ऑलरेडी वीडियो, ये जो मैं ऑप्शन दिखा रहा हूँ इसमें जो पहले तो मैं आपको थोड़ा सा बेसिक समझा देता हूँ। यहाँ से हल्का सा यहाँ ओल्ड पासवर्ड आपको डाल देना है इस ऑप्शन में, और आपको न्यू इस ऑप्शन में डाल देना है। यहाँ पर आपको कंफर्म ऑप्शन में एक बार वही डाल देना है न्यू वाला पासवर्ड जो आप बना रहे हो। यहाँ पर गाइडलाइन के अनुसार आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है चौकोर पर, और इसके अनुसार आपको गेट आधार ओटीपी पर क्लिक कर देना है और ओटीपी आपके मोबाइल पर आएगा। और ओटीपी जब मोबाइल पर आ जाएगा उसको आपको डाल देना है, ऑप्शन आएगा उस ऑप्शन में आपको डाल देना है और चेंज पासवर्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक आपको कर देना है। तो क्लियर आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको ये प्रोसेस दोहराना है, कैसे कैसे करना है, आपको इसको देखना है कि ये हम कैसे करें, तो इसका ऑलरेडी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां जाके इसका वीडियो आप विजिट कर लेना, वहां पर देख लेना। पूरा प्रॉपर समझाया है मैंने कि कैसे कैसे आप इस जो ये निर्देश है इनका पालन करोगे और कैसे कैसे आप अपना पासवर्ड बना पाओगे नया वाला। और जैसे ही आपका पासवर्ड बन जाएगा तो आपको मैसेज आ जाएगा एक कि आपने चेंज पासवर्ड जो किया है वह बन चुका है। तो उसका फिर आप तुरंत आपको एक चीज़ मैं क्लियर कर देता हूँ, तुरंत उसका यूज नहीं करना है PF पासबुक चेक करने के लिए, क्योंकि PF पासबुक अगर आप उससे तुरंत चेक करते हो तो आपकी पासबुक नहीं खुलेगी। फिर आप सोचोगे कि पता नहीं हमने क्या गलत बना दिया है या गलत हो गया हमसे। तो मैं आपको बता देता हूँ, कम से कम आपको छः से और आठ घंटे के बीच में, बीच के बाद ही आपको छः से आठ घंटे के बाद ही आपको अपना PF का जो पासबुक है उसको चेक करना है। जो नया आपने यूएनए पासवर्ड अभी बनाया है, यूएनए का पासवर्ड बनाया है, उसका यूज करके आप अपना पासबुक को चेक कर पाओगे आठ घंटे बाद कम से कम। क्लियर आपको समझ में आ गया होगा। हाँ, मेंबर पोर्टल पर आप तुरंत ही जा सकते हो, तुरंत ही लॉगिन हो जाएगा, सब कुछ काम करेगा मेंबर पोर्टल पर। तो ये समझ में आपको आ रहा होगा। एक बार मैं आपको रिपीट इसलिए कर देता हूँ क्योंकि जो इसका जो वीडियो है ना, ऑलरेडी मैंने बना रखा है, मेरे चैनल पर चले जाना। वैसे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आपको ज़्यादा मतलब टाइप करने की ज़रूरत नहीं है, डिस्क्रिप्शन में ही आपको फर्स्ट में ही लिंक मिल जाएगा, और फर्स्ट लिंक पर आपको क्लिक कर देना है और आप अपना पासवर्ड आराम से बना पाओगे। अगर आपको कोई अदर दिक्कत आती है, पासवर्ड इस ऑप्शन से आपका ना बने, तो आपको करना क्या है, क्योंकि क्या होता है अगर आपके पास ओल्ड पासवर्ड है तभी आप इसको बना पाओगे। एक भी चीज़ मैं आपको क्लियर कर देता हूँ, ओल्ड पासवर्ड अगर आपके पास खो गया है तो आपका मेरे डिस्क्रिप्शन पे ही आपको दूसरा नेक्स्ट वीडियो मिल जाएगा उसका, कि अगर आपके पास ओल्ड पासवर्ड भी नहीं है तो कैसे पासवर्ड बनाए हम, तो उसके लिए दूसरा लिंक मैं दूंगा, उस पर जाकर आप दूसरे लिंक का वीडियो देख लेना और उससे आपका नया पासवर्ड बन जाएगा, अब आपका काम हो जाएगा। तो आशा करता हूं दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से बस मुझे आपको यही अवगत कराना था, जो आपको एरर आ रहे हैं PF पासबुक चेक करने में, तो उसको कैसे आपको सही करना है और कैसे आप अपना change password कर पाओगे। जो एक आपको एरर चल रहा है पासबुक पर एक्सपायर्ड वाला, कि प्लीज़ आपका जो पासवर्ड है एक्सपायर कर गया है, तो आप कैसे चेंज कर पाओगे। तो दोस्तों कैसा लगा मेरा वीडियो? अगर मेरा वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक करें, आगे शेयर करें और PF से संबंधित हर जानकारी पाने के लिए मेरा चैनल Subscribe करना ना भूलें। धन्यवाद।